सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage Calculus की, इसके तहत हम बात कर रहे हैं Indefinite Integration की, इसके तहत हम बात कर रहे हैं एक्सरसाइज 7.4 की। तो देखते हैं उसका अगला क्वेश्चन। देखिए इसका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है इंटीग्रेट करिए sine two x upon a plus b cos x. देखिए जैसा कि हम बार बार हम कहते हैं कि इंटीग्रल को इंटीग्रेबल करना पड़ेगा। हम जानते हैं कि हमको जो दिक्कत क्रिएट कर रहा है वो डिनोमिनेटर कर रहा है, क्योंकि डिनोमिनेटर का एक फॉर्मूला हमको मालूम है जनरली वन बाई एक्स का साइन एक्स लॉग एक्स होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ घुस गया करके a plus b cos x, तो जो दिक्कत क्रिएट करता है उसको हम टी एज्यूम करते हैं। और टी एज्यूम करने की पहली कंडीशन है कि उसका जो डिफ्रेंसिएशन है उसका डेरिवेटिव प्रेजेंट होना चाहिए। तो हमको साफ साफ दिख रहा है कि भाई अगर हम इसको टी मान लें कॉज एक्स को, तो कॉज एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स होता है, तो यानी कि माइनस साइन एक्स न्यूमरेटर में होना चाहिए है। लेकिन अब प्रॉब्लम साइन एक्स नहीं है, वहां तो आपका साइन टू एक्स है, और साइन टू एक्स लाने के लिए या तो डिनोमिनेटर में कॉस टू एक्स हो जाए, या तो कॉस टू एक्स हो जाए उसका डिफ्रेंसिएशन साइन टू एक्स होता है, या तो साइन स्क्वायर एक्स नीचे होता तो साइन स्क्वायर एक्स का डिफ्रेंसिएशन आपने पढ़ा होगा two sine x cos x sine two x होता है। कुछ ऐसा है नहीं, तो हमको मजबूरी में कॉज एक्स को टी मानना पड़ेगा, है मानते हैं। तो हमने लेट क्या कर लिया, cos x is equal to t. हमने आपको बताया कि जब किसी चीज़ को टी मानते हैं तो उसके साथ अगर कोई जो कोफिशिएंट होता है वो साथ में चलेगा, और कोई ऐसा टर्म जो कांस्टेंट है जिसका डिफ्रेंसिएशन अल्टीमेटली जीरो हो जाना है उसको भी टी मानेंगे। तो इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, माइनस बी कॉज एक्स का sine x d x is equal to d t. अब प्रॉब्लम ऊपर तो साइन टू एक्स है, तो थोड़ा इसको भी चेंज कर लो। साइन टू एक्स को लिख देंगे हम two sine x into cos x upon a plus b cos x का होल स्क्वायर डी एक्स, ये लिख देंगे, ठीक है। तो यानी यहां से साइन एक्स डी एक्स को की वैल्यू निकाल लेते हैं, या केवल डी एक्स की वैल्यू निकाल लो, केवल डी एक्स निकालो, जो तुम्हारी मर्जी हो, हम डी एक्स निकाल ले रहे हैं। तो आएगा d t upon minus b sine x. आप साइन एक्स डी एक्स भी निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं साइन एक्स को अल्टीमेटली कैंसिल ही हो जाना है। So I is equal to, जरा रखिए वैल्यू उठा करके देखो, two sine x into cos x upon, इसको आपने टी माना है तो ये टी स्क्वायर हो जाएगा और ये आएगा माइनस का d t upon b sine x.
तो साइन एक्स से साइन एक्स कट गया। अब जैसा कि हम नियम जानते हैं कि अगर हमने x के फंक्शन को t मान लिया है तो पूरा फंक्शन t के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाना चाहिए, यानी कि वहाँ पर अब t का टर्म नहीं होना चाहिए, तो सॉरी x का टर्म नहीं होना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से cos x दिक्कत कर रहा है तो cos x के लिए निकालो, तो cos x क्या निकलेगा, t minus a upon b रख दो। मतलब जब आप t के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हो तो dx है नहीं वहाँ पर, तो x का फंक्शन को हम करेंगे क्या, ठीक है, रखो उठा करके। तो देखिए माइनस को बाहर ले आओ, टू अपान बी को बाहर ले आओ, और cos x को क्या लिख दोगे, t minus a upon b और into t square d t is equal to, अब देखो b ये भी बाहर ले आओ तो minus two upon b square integration, इसको अलग अलग कर दो, t upon t square, t upon t square minus a upon t square d t. एक टी से एक टी कट गया, ठीक है। एक सेकंड थोड़ा सा कैमरे से बोलते हैं भैया उधर चलो। अब देखो ध्यान से, minus two upon b square, ये माइनस को आप चाहो तो माइनस को ऑपरेट कर दो, ठीक है, माइनस क्या करेगा करके माइनस को ऑपरेट कर दो। कैसे ऑपरेट करेंगे, अगले स्टेप कर दो। कैसे ऑपरेट करेंगे इसको, हम इसको पॉजिटिव कर देंगे, इसको निगेटिव कर देंगे ना, तो ये हो जाएगा ए टी की पावर माइनस टू और minus one upon t d t. अब इंटीग्रेट कर दो तो two upon b square a, ये आएगा टी की power minus one upon minus one और माइनस वन अपान टी की value log t plus c, constant of integration आप जानते हैं ऐड किया जाता है। तो two upon b square minus a upon t आएगा और टी की वैल्यू क्या है, a plus b cos x, a plus b cos x और माइनस लॉग टी की वैल्यू आएगी mod a plus b cos x. चूँकि जो लॉग होता है ना वो निगेटिव अनडिफाइंड हो जाता है, इसलिए हम लॉग को मॉड में लिखते हैं। तो ये आंसर आ गया, एक बार टैली कर लिया जाए। अब देखिए जैसे हमने माइनस को ऑपरेट कर दिया, अब इन्हों अच्छा दोनों देखिए दोनों निगेटिव है ना, तो आप अगले स्टेप में माइनस कॉमन ही ले लो, ज़्यादा ठीक रहेगा। तो आंसर आपका है minus two upon b square log a plus b cos x plus a upon a plus b cos x plus constant of integration. Very good. तो मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी। तो it is the first question of 7.4। Next the next video. नमस्कार।